Itawa से दिल दहला देने वाली खबर सामने आई है। सैफई मेडिकल कॉलेज की एएनएम छात्रा की बेरहमी से हत्या कर दी गई है। छात्रा का नाम प्रिया है। बताया जा रहा है कि युवती की हत्या के बाद उसका शव सड़क के किनारे पर मिला। प्रिया की मां ने पुलिस से शिकायत की, जिसके बाद 3 लोगों पे मुकदमा दर्ज किया गया। परिवार वालों का कहना है कि ये पूरा मामला एक तरफा प्यार का है। घटना के दिन प्रिया लगभग 2 बजे से ही लापता थी। वार्डन नीलम शाह ने उनके घर वालों को सूचना दी, जिसके बाद प्रिया की तलाश शुरू हुई और उसका शव बैधपुरा थाना मदर डेयरी क्षेत्र में बरामद हुआ। हालांकि पुलिस ने मुख्य आरोपी महेंद्र को गिरफ्तार कर लिया है और अन्य आरोपियों को पकड़ने के लिए 4 टीमें लगी हुई हैं। इस पूरे घटनाक्रम पर यूपी के पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने ट्वीट किया है, जिसमें उन्होंने कहा कि भाजपा सरकार नारी का न मान बचा पा रही है न ही जान। ऐसी और खबरें देखने के लिए बने रहिए हमारे साथ VC KHABAR.